आज हम आपको पहाड़ के ऊपर एक प्राचीन गुफा मंदिर की यात्रा करवाने वाले हैं, जिसमें हजारों सालों से भगवान शिव अपने स्वयंभू शिवलिंग के रूप में विराजमान थे। ऐसा कहा जाता है कि गुफा के अंदर यह स्वयंभू शिवलिंग पानी के रिसाव की वजह से अपने आप बना था। प्राकृतिक रूप से शिवलिंग बनने की वजह से इस जगह को उदयपुर का Amarnath कहा जाता है। कई दशकों पहले प्राकृतिक शिवलिंग के खंडित हो जाने के कारण अब यहाँ पर शिवलिंग की जगह महादेव के पंचमुखी विग्रह की पूजा अर्चना होती है। इस विग्रह को पंचमुखी गंगाधर विग्रह कहा जाता है। ऐसी किंवदंती है कि इस जगह पर महाराणा प्रताप आया करते थे। उस समय इस गुफा को सुआ गुफा के नाम से जाना जाता था। प्राकृतिक रूप से बनी हुई इस प्राचीन गुफा में कई संतों ने तपस्या की है। बताया जाता है कि यहाँ के एक संत रोड़ीदास जी के आशीर्वाद से शिवरती ठिकाने के राजकुमार फतेह सिंह मेवाड़ के महाराणा बने थे। भारत की आजादी के बाद संत brij बिहारी जी ने यहाँ आकर इस जगह का विकास करके गुफा में पंचमुखी महादेव के विग्रह की सपरिवार प्रतिष्ठा करवाई और इस जगह को गुप्तेश्वर महादेव नाम दिया। इस गुफा की एक खास बात यह है कि यहाँ पर आकर भोलेनाथ के दर्शन करने से किसी भी तनावग्रस्त व्यक्ति का सारा तनाव दूर हो जाता है। तो चलिए आज हम Udaipur Ke Amarnath यानी गुप्तेश्वर महादेव गुफा की यात्रा करके इसके बारे में विस्तार से जानते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। गुप्तेश्वर महादेव की गुफा जिस पहाड़ पर बनी है उसे होड़ा पर्वत कहा जाता है। यहां पर जाने के लिए सड़क पर एक तोरण द्वार बना हुआ है। तोरण द्वार को पार करके ढाई तीन सौ मीटर अंदर जाने पर ब्रिजवन सरोवर नामक तालाब बना हुआ है। इसके पास ही पार्किंग के लिए जगह बनी है। बारिश के मौसम में आसपास के पहाड़ों से पानी आने के कारण यह तालाब भर जाता है। तालाब की पाल पर दो छतरियां बनी हुई है। इसी जगह से गुफा तक जाने के लिए पहाड़ पर लगभग 600 मीटर की चढ़ाई शुरू होती है। पहाड़ पर पैदल जाने के लिए पक्का रैंप बना हुआ है। गुफा के पास में कुछ सीढ़ियां भी चढ़नी पड़ती है। पहाड़ पर जाकर देखने पर दूर दूर तक का बड़ा सुंदर नजारा दिखाई देता है। पहाड़ से पास के फांडा और रूडेला तालाब भी दिखाई देते हैं। गुफा के मेन गेट के सामने इस जगह का पूरा विकास करवाने वाले और गुफा को गुप्तेश्वर महादेव नाम देने वाले संत brij बिहारी महाराज की समाधि बनी हुई है। पास ही महात्मा brij बिहारी वन आश्रम बना हुआ है। अब इस आश्रम में brij बिहारी महात्मा से दीक्षा लिए हुए तन्मय बन महाराज विराजते हैं। पास में संकट मोचन हनुमान मंदिर बना हुआ है, जिसमें हनुमान जी की भव्य प्रतिमा विराजित है। आगे गोल कुटिया और उसके नीचे पानी का कुंड बना हुआ है। मेन गुफा के गेट पर भगवान गणेश द्वारपाल के रूप में विराजित है। गुफा लगभग 100 मीटर लंबी है और इसके अंदर जाने के लिए इसकी चौड़ाई भी पर्याप्त है।
गुफा में पहले नीचे उतरना पड़ता है और फिर उसके बाद थोड़ी सीढ़ियां चढ़नी पड़ती है। आखिर में मेन गुफा आती है जिसमें भोलेनाथ विराजित है। यह गुफा काफी चौड़ी है जिसमें कई लोग बहुत आराम से रह सकते हैं। हजारों सालों से ना जाने कितने ही संत महात्माओं ने इस गुफा में तपस्या की है। इन संत महात्माओं ने एक धूणा बना रखा था जिसमें ये लोग यज्ञ किया करते थे। गुफा के अंदर पंचमुखी महादेव का विग्रह सपरिवार विराजमान है। महादेव की प्रतिमा बड़ी भव्य और मनोरम है। भक्तजन इसे पंचमुखी गंगाधर विग्रह के नाम से जानते हैं। महादेव के इस विग्रह की सपरिवार प्रतिष्ठा brij bihari महाराज ने 11 मई उन्नीस सौ बासठ वैशाख सुदी छठ के दिन करवाई थी। उस समय से इस जगह को गुप्तेश्वर महादेव गुफा के नाम से जाना जाता है। महादेव की प्रतिमा के सामने की तरफ प्राचीन धूणा बना हुआ है। समय के साथ गुफा के अंदर हुए कई बदलावों की वजह से अब इस धूणे की मौलिकता कम हो गई है। गुफा में बिजली मौजूद है जिसकी वजह से इसमें पर्याप्त लाइट है। ऐसा बताया जाता है कि यह गुफा पूरी तरह से वातानुकूलित है, यानी सर्दियों में गर्म और गर्मियों में ठंडी रहती है। गुफा की सबसे बड़ी खास बात यह है कि इसमें एक छोटी गुफा और मौजूद है। साल उन्नीस सौ बासठ तक इस छोटी गुफा में एक स्वयंभू शिवलिंग मौजूद था। बाद में किसी वजह से शिवलिंग के खंडित हो जाने के कारण इसे मेन गुफा में धूणे के पास स्थापित करके उसके ऊपर पंचमुखी गंगाधर विग्रह की प्रतिष्ठा करवाई गई। बारिश के मौसम में गुफा में कई जगह पानी टपकने लग जाता है। पूरे पानी की निकासी इस छोटी गुफा के जरिए ही होती है। इस छोटी गुफा का दूसरा छोर किधर है इस बात का किसी को कुछ नहीं पता। सुरक्षा की दृष्टि से अब इस गुफा का मुंह लोहे का गेट लगाकर बंद कर दिया गया है। अब आपके मन में यह सवाल जरूर उठ रहा होगा कि इस बड़ी गुफा में यह छोटी गुफा कहां पर है। हम आपको बता देते हैं कि यह छोटी गुफा गुफा के आखिर में मेन गुफा की सीढ़ियों के पास है। अगर आप इन सीढ़ियों की लेफ्ट साइड में देखोगे तो आपको एक लोहे का गेट लगा हुआ दिखाई देगा। इस गेट के अंदर ही ये गुफा है। गुप्तेश्वर महादेव की गुफा में कुंड, सीढ़ियां, फर्श, पाताल घर आदि के निर्माण के साथ कई जगह कलर हो जाने की वजह से इसकी प्राचीनता में थोड़ी कमी लगती है, लेकिन समय के साथ सुविधाएं भी बहुत जरूरी है। अगर हम गुप्तेश्वर महादेव गुफा के इतिहास के बारे में बात करें तो इसका इतिहास बहुत पुराना है। प्राकृतिक रूप से बनी ये गुफा हजारों साल पुरानी है। जिस पहाड़ पर यह गुफा बनी है उसे होड़ा पर्वत कहा जाता है। कहते हैं कि महाराणा प्रताप इस जगह आया करते थे और उस समय इसे सुआ गुफा कहा जाता था। यह गुफा कई संतों की तपस्या स्थली रही है, जिनमें रोड़ीदास जी, फूलनाथ जी और फलाहारी बाबा का नाम मेन है। कहते हैं कि संत रोड़ीदास जी के समय शिवरती ठिकाने के राजकुमार फतेह सिंह इस जगह पर महाराज के पास आया करते थे।
एक दिन रोड़ीदास जी ने राजकुमार फतेह सिंह को आशीर्वाद दिया था कि वो भविष्य में मेवाड़ के महाराणा बनेंगे। समय के साथ रोड़ीदास जी की बात सच हुई। मेवाड़ के तत्कालीन महाराणा सज्जन सिंह ने राजकुमार फतेह सिंह को गोद लिया और वो बाद में मेवाड़ के महाराणा बने। साल 1951 में इस जगह brij bihari ban maharaj आए। इन्होंने साल 1951 से लेकर उन्नीस सौ बासठ तक यहां पर तपस्या की। इतने समय तक मुख्य गुफा की छोटी गुफा में प्राकृतिक शिवलिंग मौजूद था। छोटी गुफा की चौड़ाई कम होने की वजह से इसमें जाकर शिवलिंग की आराधना करने में काफी परेशानी होने के बावजूद ब्रिज बिहारी जी लगभग 10 सालों तक इसमें जाकर पूजा पाठ किया करते थे। साल उन्नीस सौ बासठ में किसी कारणवश इस शिवलिंग के खंडित हो जाने की वजह से मुख्य गुफा में पंचमुखी गंगाधर विग्रह स्थापित किया गया। इस पंचमुखी विग्रह को स्थापित करने से पहले इस जगह पर खंडित स्वयंभू शिवलिंग को स्थापित किया गया। उसके बाद इसके ऊपर पंचमुखी गंगाधर विग्रह स्थापित किया गया। साल उन्नीस सौ इक्यावन में ब्रिज बिहारी महाराज के आने से पहले इस गुफा में मात्र एक धूनी हुआ करती थी। धीरे धीरे महाराज ने इस गुफा के साथ इस जगह का विकास करवाया। पंचमुखी गंगाधर विग्रह की प्रतिष्ठा के बाद महाराज ने इस गुफा का नाम गुप्तेश्वर महादेव रखकर हर साल भद्रपद पूर्णिमा को दो दिवसीय मेले का आयोजन शुरू करवाया। हम ये कह सकते हैं कि आज गुप्तेश्वर महादेव में जो भी विकास कार्य और सुविधाएं आप देख रहे हैं वो सब ब्रिज बिहारी महाराज की देन है। इनके प्रयासों से ही एक गुमनाम गुफा आज Udaipur Ke Amarnath के रूप में जानी जाती है। कई लोग इसे मेवाड़ का Amarnath भी कहते हैं। साल 2019 में 21 फरवरी के दिन ब्रिज बिहारी महाराज के देहांत के बाद गुफा के मुख्य द्वार के सामने इनकी समाधि बनाई गई। अगर गुप्तेश्वर महादेव गुफा के पास घूमने की जगह के बारे में बात की जाए तो आप बागधड़ा नेचर पार्क देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि गुप्तेश्वर महादेव गुफा तक कैसे जाएं। गुप्तेश्वर महादेव की गुफा उदयपुर सलूम्बर रोड पर तितरड़ी और एकलिंगपुरा गांव के बीच में एक पहाड़ के ऊपर है। इस पहाड़ के पास में ही गीतांजलि यूनिवर्सिटी और हॉस्पिटल है। उदयपुर रेलवे स्टेशन से गुप्तेश्वर महादेव की दूरी लगभग 10 किलोमीटर है। यहां पर आप तितरड़ी और एकलिंगपुरा दोनों तरफ से जा सकते हैं। एकलिंगपुरा की तरफ से आने वाला रास्ता मुख्यतया गांव के स्थानीय निवासियों द्वारा काम में लिया जाता है। लगभग 900 मीटर ट्रैकिंग वाला ये रास्ता खेड़ा देवी मंदिर से शुरू होता है। आम लोगों के लिए गुप्तेश्वर महादेव गुफा का मुख्य रास्ता बलिया तितरड़ी की तरफ से ही है। गुफा तक आने के लिए मुख्य सड़क पर तोरण द्वार बना हुआ है। पार्किंग तक पक्की सड़क है। गुप्तेश्वर महादेव गुफा की पार्किंग तक आप अपने वाहन से आ सकते हैं। पार्किंग से गुफा तक की लगभग 600 मीटर की चढ़ाई आपको पैदल ही पार करनी पड़ती है। उदयपुर रेलवे स्टेशन से गुफा तक आने के लिए मुख्यतया तीन रास्ते हैं, जिनमें एक टेकरी से सेक्टर 5 होते हुए, दूसरा सवीना से तितरडी होते हुए, तीसरा रास्ता पारस सर्कल से रेती सर्कल होते हुए सवीना में हाडी रानी सर्कल क्रॉस करके सेक्टर 7 होते हुए है।
आखिर में आपको यही कहना है कि अगर आप घूमने के साथ धार्मिक और ऐतिहासिक स्थलों को देखने में रुचि रखते हैं तो आपको इस जगह जरूर जाना चाहिए। आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी। comment करके अपनी राय जरूर बताएं। इसी तरह के नए नए वीडियोस देखने के लिए हमारे साथ बने रहे। जल्द ही फिर से मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार।